सच बात ये है कि नरेंद्र मोदी के आने से उनके प्रधान मंत्री बनने से हिंदूओं का स्वाविमान जागा है और हिंदूओं का जो स्वाविमान जागा है ये कोई छोटी बात नहीं है कही है कि ये हमेंटी मोदी नहीं है बलकि मोदी के प्रसंसक है और इसलिए प्रसंसक हैं क्योंकि इतना हिम्मती और हिंदूओं के पक्ष में दिर्टा के साथ खड़ा रहने वाला कौन सा दूसरा प्रधान मंत्री अभी तक आजाद भारत में हुआ है बताओ ना अच्छे-च्छे प्रधान मंत्री हो गए हम किसी की आलोशना नहीं कर वह हैं उन सब की अपनी अपनी विशेश्टाएं थी लेकिन हिंदू भावना को समक्तन देने वाला हिंदू स्वाभिमान को हिंदू की आत्मबल को बढ़ाने माला यह तो पहला ही प्रधान मंत्री है न और हम एक हिंदू होने के नाते एंटी कैसी बात करते हैं आप लोगों को तो केवल यही धुन है यही एजंडा आप लोगों ने बना लिया मीडिया ने कि बस एंटी मोधी एंटी मोधी शिद्ध कर दो आप यह बताईए कि जब इनी प्रधान मंतरी के दोरा इनी के गरह मंतरी के दोरा धारा 370 समाब तक ही गई क्या उसका स्वगत हमने नहीं किया नागरिक्ता कानून लाया गया क्या उसके बारे में हम लोगों ने अच्छा नहीं कहा समान नागरिक समिता की जब बात की जाती है तो अपनी जो हमारी धार्मिक चिंताएं हैं उनको व्यक्त करते हुए क्या हम उसका स्वागत नहीं करते हैं प्रधान मंत्री जी ने सच्छता का अभियान देश में चलाया क्या हम लोगों ने उसमें कोई बाधा डाली श्री राम जनम अभूमी के निर्णे के आने के बाद किस तरह से लायन आडर को पूरे देश में मेंटन किया गया किसी प्रकार का कोई दंगा पसाद नहीं होने दिया गया इतने बड़े निर्णे के आने के बाद भी यह जो उनका परशासन के संचालन का कौशल था क्या इसके बारे में हम लोगों ने सार्वियनी ग्रूप से प्रसंसा नहीं की जो हिंदू होने के नाते हिंदू भावना को जब बल मिलता है तो स्वाभावी ग्रूप से प्रसंसा होती है और ये गामना देंदू